हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं साइंस का प्रैक्टिस सेट। आपको हमारे चैनल पर सभी विषयों का प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा, तो इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। असील मुर्गे का मूल स्थान कहाँ माना जाता है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उपयुक्त दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो असील मुर्गे का मूल स्थान आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों जगह माना जाता है, इसलिए उपयुक्त दोनों हो जाएगा। प्राचीन समय में मुर्गों को लड़ाने की प्रथा प्रचलित थी। लड़ने में किस नस्ल के मुर्गे सर्वाधिक उपयुक्त माने जाते थे? ऑप्शन है बसरा, असील, लेघान, इनमें से कोई नहीं। तो असील मुर्गा यानी असील नस्ल के मुर्गे सर्वाधिक उपयुक्त माने जाते थे। निम्न में से गोश्त यानी मांस के लिए मुर्गी की उत्तम नस्ल कौन सी है? ऑप्शन है ओरिपिंगटन, कार्निस, वायडोट या इनमें से कोई नहीं। तो ओरिपिंगटन मुर्गी की उत्तम नस्ल है। निम्नलिखित में से किस जाति की मुर्गी के अंडे सबसे उत्तम माने जाते हैं? तो लेगहार्न जाति की मुर्गी के अंडे सबसे उत्तम माने जाते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मुर्गी के अंडे में योक और सफेदी की प्रतिशत मात्रा क्रमशः कितनी है? तो यह बत्तीस व सत्तावन प्रतिशत है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंडपीत में सबसे अधिक क्या पाया जाता है? ऑप्शन है वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज। तो अंडपीत में सबसे अधिक वसा पाया जाता है। अंडे के एल्बुमिन में सबसे अधिक पाया जाता है। तो अंडे के एल्बुमिन में सबसे अधिक खनिज लवण पाया जाता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मुर्गी के भोजन में खनिज पदार्थों का होना क्यों आवश्यक है? अंड कवच के विकास के लिए, अंड कवच की झिल्ली के विकास के लिए, एल्बुमिन के विकास के लिए या अंडपीत के विकास के लिए। तो मुर्गी के भोजन में खनिज पदार्थों का होना अंड कवच के विकास के लिए आवश्यक होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंडा उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व उपयोगी है? ऑप्शन है कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस, मैंगनीज। तो अंडा उत्पादन में कैल्शियम तत्व उपयोगी है।
ऊंट अपने कुबड़ का उपयोग किस कार्य के लिए करता है? जल के संग्रह के लिए, वसा के संग्रह के लिए, तापमान के नियमन के लिए, शरीर का संतुलन बनाए रखने के लिए। तो ऊंट अपने कुबड़ का उपयोग वसा के संग्रह के लिए करता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित प्राणियों में से कौन सा अपने शरीर में जल का संग्रह कर लेता है? तो ऑप्शन है मोलाक, ऊंट, जेब्रा, यूरोमेस्टिक्स। तो ऊंट अपने शरीर में जल संग्रह कर लेता है, जिसे हम वसा कहते हैं। मछलियां किस वर्ग में आती हैं? तो मछलियां पिसीज वर्ग में आती हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सिल्वर कार्प किसकी किस्म है? ऑप्शन है मछली, पात गोभी, फूल गोभी, टमाटर। तो मछली सिल्वर कार्प की किस्म है। नीली क्रांति ब्लू रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? ऑप्शन है खाद्यान्न उत्पादन, तेल उत्पादन, मत्स्य उत्पादन, झींगा उत्पादन। तो नीली क्रांति ब्लू रेवोल्यूशन मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। गुलाबी क्रांति यानी पिंक रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? ऑप्शन है मत्स्य उत्पादन, गुलाब उत्पादन, उर्वरक उत्पादन या फिर झींगा उत्पादन। तो गुलाबी क्रांति झींगा उत्पादन से संबंधित है। भारत का स्वच्छ जलीय मत्स्य उत्पादन में विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत का स्वच्छ जलीय मत्स्य उत्पादन में विश्व में द्वितीय स्थान है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के कुल मत्स्य उत्पादन का कितना प्रतिशत भाग समुद्र से प्राप्त होता है? तो यह है पचास प्रतिशत भाग समुद्र से प्राप्त होता है। भारतवर्ष के सभी राज्यों में से कौन एक भारतीय राज्य और संघीय प्रदेश सर्वाधिक मात्रा में श्रिम्प उत्पादन वर्ष करता है? तो यह गुजरात है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में एक छत्ते से अधिकतम कितनी शहद प्रतिवर्ष प्राप्त की जा सकती है? तो भारत में एक छत्ते से अधिकतम पाँच किलोग्राम प्रतिवर्ष शहद प्राप्त की जा सकती है। मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को किस प्रकार पहचानते हैं? गंध से, दृष्टि से, स्पर्श से या फिर नर्तन से। तो मधुमक्खी कॉलोनी के सदस्य एक दूसरे को नर्तन से पहचानते हैं। एक छत्ते में रानी मधुमक्खी की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है तीन, पाँच, सात या फिर एक। तो एक छत्ते में रानी मधुमक्खी की संख्या केवल एक होती है।
छोटी भुनगा का मूल स्थान कहाँ है? ऑप्शन यूएसए, भारत, पाकिस्तान या फिर चीन। तो छोटी भुनगा का मूल स्थान यूएसए है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। शहद में जल की मात्रा लगभग कितने प्रतिशत होती है? दस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, सत्रह प्रतिशत या फिर इक्कीस प्रतिशत। तो शहद में जल की मात्रा लगभग सत्रह प्रतिशत होती है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। शहद में कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा लगभग कितने प्रतिशत होती है? सत्तर प्रतिशत, अठहत्तर प्रतिशत, इक्यासी प्रतिशत या फिर नब्बे प्रतिशत। तो शहद में कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा लगभग अठहत्तर प्रतिशत होती है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक किलोग्राम शहद में औसत रूप से कितनी ऊर्जा मिलती है? तो एक किलोग्राम शहद में औसत रूप से पैंतीस सौ कैलोरी ऊर्जा मिलती है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मधुमक्खी फ्लोरा किसे कहते हैं? ऑप्शन है मधुमक्खियों के रहने के स्थान को, मधुमक्खियों के झुंड को, या फिर पसंद किए जाने वाले पेड़ पौधे, या फिर उपयुक्त सभी। तो मधुमक्खी फ्लोरा पसंद किए जाने वाले पेड़ पौधों को कहते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सारंग मधुमक्खियों से प्रति छत्ता प्रतिवर्ष 40 किलोग्राम शहद मिलता है, फिर भी इन्हें भारत में नहीं पाला जाता है क्योंकि ये घुमक्कड़ स्वभाव की होती हैं, ये चिड़चिड़ी स्वभाव की होती हैं, उपयुक्त दोनों सही है या इनमें से कोई नहीं। तो इसलिए नहीं पाला जाता क्योंकि यह घुमक्कड़ स्वभाव की होती हैं और यह चिड़चिड़ी स्वभाव की भी होती हैं, इसलिए ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों हो जाएगा। दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? ऑप्शन है प्रथम, द्वितीय, तृतीय आ अस्पष्ट। तो दुग्ध उत्पादन में भारत का विश्व में प्रथम स्थान है। तो भारत में दुग्ध के जनक जो है वर्गीज कुरियन जी हैं। किस वर्ष भारत विश्व का सर्वाधिक दूध उत्पादक देश बना? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे ईस्वी में भारत विश्व का सर्वाधिक दूध उत्पादक देश बना था। श्वेत क्रांति यानी व्हाइट रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? ऑप्शन है चूना उत्पादन से, नमक उत्पादन से, दुग्ध उत्पादन से, उर्वरक उत्पादन से। तो श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में श्वेत क्रांति के जनक के रूप में कौन लोकप्रिय है? आनंद दूधवाला, त्रिभुवन दास पटेल, डॉक्टर वर्गीज कुरियन या फिर करसन भाई पटेल। तो भारत में श्वेत क्रांति के जनक डॉक्टर वर्गीज कुरियन जी हैं।
भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई? ऑप्शन 1950, 1960, 1970, 1978 ईस्वी। तो भारत में श्वेत क्रांति की शुरुआत 1970 ईस्वी से शुरू हुई थी। अंतर्राष्ट्रीय डेयरी पुरुष पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति हैं। ऑप्शन है doctor M S Swaminathan, doctor R S Parida, doctor Verghese Kurien, doctor Norman Borlaug. तो अंतर्राष्ट्रीय डेयरी पुरुष पुरस्कार से सम्मानित व्यक्ति डॉक्टर वर्गीज कुरियन है। डॉक्टर वर्गीज जॉन कुरियन किस क्षेत्र से संबंधित हैं? पशुपालन, पादप रोग विज्ञान, दुग्ध विकास उद्योग या इनमें से कोई नहीं। तो डॉक्टर वर्गीज जॉन कुरियन दुग्ध विकास उद्योग से संबंधित हैं। ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है? बांध निर्माण से, भीड़ नियंत्रण से, बाढ़ नियंत्रण से या दुग्ध विकास से? तो ऑपरेशन फ्लड दुग्ध विकास से संबंधित है। एशिया की सबसे बड़ी दुग्ध बस्ती नामक कॉलोनी कहाँ स्थापित की गई? उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, पंजाब या फिर महाराष्ट्र? तो एशिया की सबसे बड़ी दुग्ध बस्ती नामक कॉलोनी महाराष्ट्र में स्थापित की गई। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड एनडीडीबी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ चौवन ईस्वी, उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी, उन्नीस सौ छाछठ ईस्वी या फिर उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी। तो राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में स्थापना की गई। राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड एनडीडीबी की स्थापना 1965 में कहाँ हुई? तो यह आनंद में हुई थी। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय डेयरी निगम की स्थापना कब हुई? तो भारतीय डेयरी निगम की स्थापना 1970 ईस्वी में हुई। भारत में सघन पशु विकास कार्यक्रम आईसीडीपी कब चलाया गया? तो यह 1964 से पैंसठ ईस्वी में चलाया गया। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.